हेलो दोस्तों, सभी को तहे दिल से नमस्कार। आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं एक ऐसे बीमारी के बारे में जो बीमारी बारिश के मौसम में सबसे ज्यादा देखने को मिलता है, या फिर जब बारिश का मौसम जाने वाला होता है उस टाइम पे भी ये बीमारी बहुत ज्यादा देखने को मिलता है, जिसको हम लोग Bottle Jaw के नाम से भी जानते हैं। और इस बीमारी का साइंटिफिक नेम फैसियोलियासिस है। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे आखिर ये बीमारी होता क्यों है, यानी कि इस बीमारी के कारण के बारे में। दूसरे नंबर पर हम लोग बात करेंगे इस बीमारी के लक्षण कौन कौन से देखने को मिलता है, कि अगर ये बीमारी आपके बकरी में हो गया तो आप इसका पहचान कैसे कर सकते हैं। और तीसरे नंबर पे बात करेंगे हम लोग इस बीमारी के इलाज के बारे में। इस बीमारी का इलाज बिना किसी इंजेक्शन के द्वारा किया जा सकता है। जी हाँ, मात्र दो दवा के द्वारा आप इस बीमारी का इलाज कर सकते हैं, जिसमें से एक दवा एक सिरप होगा और एक दवा एक टैबलेट होगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। बस आप सभी से एक ही रिक्वेस्ट है कि प्लीज वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा ताकि आपको पूरा का पूरा प्रॉपर ज्ञान मिल सके। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं इस बीमारी के कारण के बारे में कि आखिर ये बीमारी होता क्यों है। ये बीमारी मुख्य रूप से दो परजीवी के द्वारा बकरी के शरीर में फैलता है। पहले परजीवी का नाम है फैसियोला हेपेटिका और दूसरे परजीवी का नाम है फैसियोला जाइजेंटिका। ये दोनों परजीवी स्नेल के अंदर रहते हैं। स्नेल जिसको हम लोग अपने भाषा में घोंघा बोलते हैं। और जब बकरी कोई ऐसा चारा खाती है जिस पर घोंघा सटा हुआ रहता है, घोंघा यानी कि स्नेल सटा हुआ रहता है, तो उस बकरी में Liver fluke नामक बीमारी डेवलप हो जाता है। ये तो हो गया इस बीमारी का कारण। अब हम लोग बात कर लेते हैं इस बीमारी के लक्षण कौन कौन से देखने को मिलता है कि अगर ये बीमारी हमारे बकरी में हो जाएगी तो हम उसका पहचान कैसे करेंगे। तो इस बीमारी का सबसे बड़ा लक्षण है पशु के गले के नीचे सूजन आ जाता है और उस सूजन में पानी भरा हुआ रहता है। और जो पानी भरा हुआ सूजन मिलेगा वह बिल्कुल बोतल के आकार के जैसा सूजन रहता है, जिसको दबाने पर आसानी से दब जाता है, जिसमें बिल्कुल भी कड़ापन नहीं होता है। इसके अलावा बकरी के आगे वाले दोनों पैरों के बीच में पानी भरा सूजन मिल सकता है। इसके अलावा बकरी का पेट नीचे की तरफ लटका हुआ रहता है। जो बकरी का पेट होगा वह बिल्कुल नीचे की तरफ लटका हुआ मिलेगा और बकरी दिन पर दिन कमजोर होते जाएगी। इसके अलावा बकरी में दस्त की भी शिकायत देखने को मिल सकता है और दस्त में बहुत ज्यादा बदबू होता है, दस्त के साथ खून भी आ सकता है और दस्त में म्यूकस भी आ सकता है। इतने सारे लक्षण आते हैं इस बीमारी के। अब हम लोग बात कर लेते हैं इस बीमारी के इलाज के बारे में कि अगर ये बीमारी हमारे बकरी को हो जाए तो उसका इलाज क्या किया जाएगा। तो इस बीमारी के इलाज में हमें सबसे पहले उपयोग करना है एक डिवॉर्मर का, जिसका नाम है निलजान। निलजान का कंपोजिशन होता है levamisole hydrochloride, oxyclozanide, copper sulphate, zinc sulphate and cobalt sulphate का कॉम्बिनेशन होता है निलजान के अंदर। और निलजान हमें यहाँ पे वन एम एल प्रति टू के जी बॉडी वेट के हिसाब से उपयोग करना है, यानी कि दो किलो के बकरी में हमें एक एम एल उपयोग करना है। दस किलो का अगर बकरी है तो हमें पांच एम एल उपयोग करना है। अगर आपका बकरी बीस किलो का है तो किलो का है तो आपको दस एम एल का उपयोग करना है और अगर आपका बकरी तीस किलो का है तो आपको पंद्रह एम एल उपयोग करना है। इस हिसाब से आप इसका डोज निर्धारित कर लीजिएगा। केवल इसी दवा पर यह बीमारी बिल्कुल ठीक हो जाएगा। लेकिन लेकिन अगर आपके बकरी के आगे वाले दोनों पैरों के बीच में और बकरी के गले में सूजन बहुत ज्यादा है तब आपको एक टैबलेट का उपयोग करना है और उस टैबलेट का नाम है लेसिक्स, जिसका साल्ट होता है फ्रूसामाइड। हमें पूरे दिन में मात्र एक टैबलेट का ही उपयोग करना है और दोबारा इसका उपयोग नहीं करना है। एक बार ही इसका उपयोग किया जाता है। इन दोनों दवा के उपयोग करने के बाद आपकी बकरी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। मैं आशा करता हूं कि मेरे द्वारा दिया हुआ जानकारी आपके लिए हेल्पफुल होगा। Thanks my YouTube family.